नमस्कार किसान साथियों, टेक बाबा चैनल पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो किसान साथियों, बहुत सारे हमारे किसान साथी जो छोटे Tractor यूज़ करते हैं या tiller हैं, वीडर हैं, वो इस्तेमाल करते हैं, तो उनके लिए उनको ब्रेक वाली ट्रॉली की ज़रूरत पड़ती है tiller के लिए, और बिना ब्रेक वाली ट्रॉली की ज़रूरत पड़ती है छोटे जो चार टायर वाले Tractor होते हैं उनके लिए। उसके लिए ज़रूरत पड़ती है उनको बेहतरीन डिज़ाइन की हुई ट्रॉली की। तो ये ट्रॉली तैयार की गई है किसान सॉल्यूशंस के द्वारा। इसमें जो चद्दर और पूरा मटेरियल यूज़ किया गया है वो हैवी मटेरियल है और जो है जीआई कोटेड है, जिसके ऊपर रस्ट नहीं लगता है। दूसरी बात है, इसमें जो व्हील्स यूज़ किए गए हैं वह अलॉय व्हील्स हैं, जो Bike के टायर्स आते हैं उनके अलॉय व्हील इसमें इस्तेमाल किए गए हैं। बिल्ड क्वालिटी को इस तरीके से किया गया है तैयार कि ये देखने में बहुत ही सुंदर, खूबसूरत और मजबूत है। साथ में इसके साथ जो सीट है वो भी अच्छी क्वालिटी की यूज़ की गई है। जो इसमें जॉइनिंग हुक है वो भी बेहतरीन क्वालिटी, अच्छी मजबूती के साथ इसमें लगाया गया है। एडजस्टेबल भी है, अगर आगे पीछे करना है तो नट की मदद से आप इसे घुमा के एडजस्ट कर सकते हैं। अगली अगर इसमें फीचर्स की बात करें तो इसमें जो इसका बेस है वो भी बेहतरीन तरीके से डिज़ाइन किया गया है। इसका जो आगे का हुक है वो फोल्डेबल है, स्टैंड जो इसको एक ज़बरदस्त जो है सुविधा प्रदान करता है जब किसान को tiller वगैरह ज्वाइन करना होता है। और इसकी कीमत जो है मात्र चौबीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये से स्टार्ट होती है। बाकी जो आप साइज़ जो इसका लेते हैं उसके हिसाब से इसका रेट कम ज़्यादा होता है। सीट बहुत ही आरामदायक है, कुशन वाली है और मजबूती से इसको जो है इंस्टॉल किया गया है। साथ के साथ अगर आप इसके फ्रेम की बात करें वो भी बहुत ही बेहतरीन और मजबूती से लगाया गया है। ब्रेकिंग पेडल भी बहुत ही स्मूथ और कंफर्टेबल जगह पर लगाया ताकि आप आसानी से ब्रेक लगा पाएँ। इसका आप अंदर से भी बिल्ट देखोगे, आपको कहीं पे इसके ज़्यादा जो है बेल्ट नज़र नहीं आएगा, जिससे सीट कमज़ोर हो जाती है। सीट में जो लॉकिंग है वो बहुत ही बेहतरीन तरीके से की गई है। पीछे का जो डाला है वो भी मजबूत लॉकिंग सिस्टम के साथ में लगाया गया है, इसलिए इसको जो है लॉक करना भी आसान है, खोलना भी आसान है। तो इसको जस्ट आपको करना होता है, हुक में डालना है और आगे इसको पुल कर देना है, तो आसानी से आप इसे लगा सकते हैं। अदरवाइज़ क्या होता है, नट और जो नॉर्मल कुंडी होती है उसमें काफ़ी दिक्कत आती है किसान को जब सामान होता है उस टाइम लॉक करने में, परंतु ये इस तरीके से डिज़ाइन किया है कि आसानी से ऑन ऑफ हो जाता है। नीचे ब्रेकिंग सिस्टम की भी आप बात करें तो मजबूत जो है इसमें तार के साथ में इसको जोड़ा गया है। इजी स्मूथ जो इसका रोटनी बनाई गई है ताकि आसानी से जब आप ब्रेक इम्प्लीमेंट जो अप्लाई करो तो आपको Bike के जैसी फीलिंग आए, हार्ड फीलिंग नहीं है। जस्ट आप ब्रेक जो लगाओगे तो Bike की तरह आपको स्मूथ ब्रेकिंग सिस्टम मिलेगा। दोनों टायर में एक साथ लगने वाला ब्रेक जो सिस्टम है इसमें हमने डिज़ाइन किया है। ये आपको कहीं किसी दूसरी ट्रॉली में इतना स्मूथ ब्रेकिंग सिस्टम नहीं मिलेगा। जो सीट की लॉकिंग है वो भी बेहतरीन तरीके से की गई है ताकि कम से कम वेल्ड का इस्तेमाल करके अच्छी क्वालिटी के साथ आपकी जो है ट्रॉली को तैयार किया जा सके। इसके अगर आप टायर्स का भी सिस्टम देखेंगे तो बहुत स्मूथ है, जिसकी वजह से अगर आप इसको Bike से जोड़ें या tiller से जोड़ें या Tractor से जोड़ें, किसी में भी आपको एक्स्ट्रा फोर्स लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ब्रेकिंग को भी एडजस्टेबल बनाया गया है। अगर कुछ समय के बाद जब लेदर घिसता है तो आप इसको टाइट कर सकते हैं आसानी से घर पे ही। तो इसलिए एडजस्टेबल ब्रेक्स हर जगह आपको एडजस्टेबल मिलेंगे, चाहे टायर के पास है, चाहे सेंट्रल जो मिड रोटरी है वहाँ पे है, चाहे जहाँ पे पैडल लगा है वहाँ पे। तो तीनों जगह पे आप एडजस्ट करके ब्रेकिंग को बेहतरीन बना सकते हैं। अगर आप इस तरह की ट्रॉली हरियाणा में या हरियाणा के आसपास एरिया में बनवाना चाहते हैं तो दिए हुए नंबरों पर आप संपर्क कर सकते हैं। आप अपना अगर इसमें कुछ मॉडिफिकेशन चाहते हैं तो वो भी करवा सकते हैं। कंप्लीट सेट करके आपको जो है तैयार करके दिया जाएगा। नॉन रस्ट मटेरियल, मतलब जिसमें जंग नहीं लगता है, वो जीआई मटेरियल इसमें इस्तेमाल किया गया है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।